आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा राजस्थान के प्लेटफॉर्म ज्ञान सुधा सक्सेस साथी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आइए आज हम करते हैं RPSC assistant professor chemistry paper two के कुछ और एमसीक्यूज। इससे पहले कि हम पहला एमसीक्यू आज का सॉल्व करें, याद कर लेते हैं क्लेजन कंडेंसेशन में क्या होता है। क्लेजन कंडेंसेशन में एक तरह के दो एस्टर्स या डिफरेंट एस्टर्स मॉलिक्यूल के बीच में कंडेंसेशन रिएक्शन होता है, जिससे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर एक अल्कोहल का छोटा सा मॉलिक्यूल इन दोनों मॉलिक्यूल्स के कंडेंसेशन से ये साइड प्रोडक्ट के रूप में निकल रहा है। ये रिएक्शन एक बेस के प्रेजेंस में हो रहा है। ये जो एस्टर का सी एच थ्री ग्रुप है, मेथिल ग्रुप है, इसका ये हाइड्रोजन या ये तीनों हाइड्रोजन जो हैं वो एक्टिव हाइड्रोजन एटम्स हैं। इसका दूसरा नाम एसिडिक हाइड्रोजन भी है, या इसको हम एसिडिक मिथिल ग्रुप या एक्टिव मिथिल ग्रुप भी कहते हैं। वो इसलिए क्योंकि ये जो मिथिल ग्रुप है वह कार्बोनाइल ग्रुप के साथ जुड़ा हुआ है और ये जो ऑक्सीजन है कार्बोनाइल ग्रुप का ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होने के कारण, कार्बन के तुलना में ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होने के कारण ये पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स अपनी ओर अट्रैक्ट करता है, जिससे इस कार्बन पर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी, इलेक्ट्रॉन न्यूनता उत्पन्न हो जाती है। As a result of which ये अपने इलेक्ट्रॉन्स की कमी को साथ के कार्बन, कार्बन कार्बन बॉन्ड से अपनी ओर खींचकर अपनी कमी को पूरा करना, करने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से ये जो कार्बन है वो अपने कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स को अपनी ओर खींचता है। As a result of which ये जो कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड हैं, ये ये दोनों हाइड्रोजन के भी और इस हाइड्रोजन के भी, कुल मिला के इस मेथिल हाइड्रोजन के तीनों कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड्स जो हैं वो वीक बॉन्ड्स हो जाते हैं और ये इन वीक बॉन्ड्स को किसी भी बेस के द्वारा तोड़ना आसान हो जाता है, जिससे कि इसमें से H plus आसानी से निकाला जा सकता है, एब्स्ट्रैक्ट किया जा सकता है। इसी वजह से इनको एसिडिक हाइड्रोजन या एसिडिक मेथिल ग्रुप या एक्टिव मेथिल ग्रुप के नाम से जाना जाता है। आइए देखते हैं कि ये रिएक्शन किस प्रकार से हो रहा है। ये एक्टिव हाइड्रोजन है जिसको इस बेस जो एल्कॉक्सी या यहाँ एथॉक्सी, एथॉक्साइड आयन है उसने इस हाइड्रोजन को एब्स्ट्रैक्ट किया और इस कार्बन पर माइनस चार्ज आ गया। तो ये एक न्यूक्लियोफाइल की तरह अब एक्ट करता है और इस वजह से ये दूसरे एस्टर मॉलिक्यूल के कार्बोनाइल कार्बन पर न्यूक्लियोफिलिक अटैक ये कर रहा है। और आप देख सकते हैं कि ये जो पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ऑक्सीजन क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव है उसने अपनी ओर अट्रैक्ट कर लिया और ऑक्सीजन के ऊपर आ गया नेगेटिव चार्ज। ये डबल बॉन्ड अब सिंगल बॉन्ड में चेंज हो गया। साथ ही ये कार्बन क्योंकि इस कार्बन के साथ के ऊपर अटैक न्यूक्लियोफिलिक अटैक कर रहा है, इसलिए एक कार्बन कार्बन बॉन्ड इन दोनों के बीच में बना, जो कि ये वाला नया कार्बन कार्बन बॉन्ड है जो इन दोनों के बीच में बनता है। हम देख सकते हैं कि ये डबल बॉन्ड जो है वो सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो रहा है और यहाँ पर माइनस चार्ज आया और साथ ही दोबारा इन इलेक्ट्रॉन्स का डिस्प्लेसमेंट हो जाता है, जिससे सी सिंगल बॉन्ड ओ अब डबल बॉन्ड ओ में कन्वर्ट हो गया। यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ में कन्वर्ट हो गया और साथ ही में आप देख सकते हैं कि ये कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स लेके एथॉक्साइड आयन यहाँ से निकल गया और हमको यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ, जो कि ये रहा सी डबल बॉन्ड ओ, वो यहाँ पर बनता है। और आप देख सकते हैं कि फिर ये रिएक्शन आगे होकर यहाँ we are getting aceto keto esters as the product. ये वर्कअप है, ये यहाँ से प्रोटॉन ले रहा है और आ, साथ में दोबारा प्रोटोनेशन के बाद आपको ये प्रोडक्ट मिलता है। कुल मिलाकर जो कीटो एस्टर है वो एज अ प्रोडक्ट हमें इन दोनों एस्टर जो कि एक जैसे भी हो सकते हैं या एक दूसरे के से डिफरेंट एस्टर्स भी हो सकते हैं, उनके द्वारा बेस के प्रेजेंस में हमको कीटो एस्टर्स प्रोडक्ट के रूप में क्लेजन कंडेंसेशन में मिलते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे है, the reaction intermediate formed in Claisen condensation is. तो ये मध्यवर्ती कौन सा बनता है क्लेजन संघनन में, वो हमसे पूछा गया है। हमने अभी मैकेनिज्म देखा है, हमें मालूम है कि एसिडिक हाइड्रोजन वाला समूह इसमें होता है, एथॉक्साइड आयन बेस के रूप में या एल्कोक्साइड आयन बेस के रूप में लिया जाता है और कार्बन आयन मध्यवर्ती बनता है, जैसा कि हमने अभी मैकेनिज्म में देखा था। So this is the answer, option number three for this question. Next question हमारे स्क्रीन पे है गिलमैन रिएजेंट के बारे में, एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन है। चार हमें ऑप्शन दिए गए हैं और हमसे पूछा गया है कि इनमें से गिलमैन रिएजेंट कौन सा है। देखते ही हमें मालूम पड़ गया कि ये तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, ऑर्गेनोलिथियम कंपाउंड है, सिलेन है और this is Grignard sorry this is Gilman reagent. और इन तीन ऑप्शन को हमने कैंसिल आउट किया और ये गिलमैन रिएजेंट जो कि एक इम्पॉर्टेंट रिएजेंट है और इसके बारे में नेट, जेआरएफ और RPSC में पूछा जाता है। गिलमैन रिएजेंट के बारे में जान रखना ज़रूरी है, जान लेना ज़रूरी है, याद रखना ज़रूरी है। गिलमैन रिएजेंट जो है वो लिथियम और कॉपर का ऑर्गेनिक रिएजेंट है और इसका ख़ास काम ये है कि ये एल्किल हैलाइड के साथ जब गिलमैन रिएजेंट का रिएक्शन करवाया जाता है तो ये मध्यवर्ती बनता है और अंत में at the end we get ये जो एल्काइल ग्रुप है गिलमैन रिएजेंट का और जो एल्काइल हैलाइड का जो एल्काइल ग्रुप है, ये दोनों आपस में ऐड हो जाते हैं और हमको एक कोई भी कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल को इजीली सिंथेसाइज, आसानी से सिंथेसाइज सिंथेसाइज करने के लिए गिलमैन रिएजेंट का हम उपयोग कर सकते हैं और यही इसकी इम्पोर्टेंस है। और बड़े रिएक्शंस में, कॉम्प्लेक्स रिएक्शंस में जहाँ पर कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स बनाने होते हैं वहाँ गिलमैन रिएजेंट का आसानी से उपयोग करके हम प्रोडक्ट पा सकते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन को करने से पहले याद कर लेते हैं कि इपॉक्साइड्स का ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ कैसे रिंग ओपनिंग होता है। देखिए ये एक एसिमेट्रिक इपॉक्साइड दिया हुआ है जिसका दोनों, जिसके दोनों हिस्से एक जैसे नहीं हैं। इधर एक एल्काइल ग्रुप जुड़ा हुआ है जबकि यहाँ सिर्फ हाइड्रोजन है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लेते हैं, हमें मालूम है ऑर्गेनिक ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड है, यहाँ पॉजिटिव चार्ज होता है, कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, ऑक्सीजन के ऊपर इलेक्ट्रॉन पेयर होता है, तो उसका मतलब यहाँ इलेक्ट्रॉन रिच है तो मैग्नीशियम इधर जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। इस तरह से ओ माइनस आयन बनता है। ये जो कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड है वो है टूटता है, यहाँ पर ये मैकेनिज्म दिखाया हुआ है। और आप अगर ध्यान से देखें कि ये जो कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड टूट रहा है उसके साथ एम जी बी आर जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज था वो इस नेगेटिव चार्ज वाले हिस्से के साथ यहाँ जुड़ा, और ये जो कार्बन है ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड में जो नेगेटिव सी माइनस जो हिस्सा होता है वो जाके इस कार्बन के साथ जुड़ता है। और आप देख सकते हैं कि इपॉक्साइड रिंग यहाँ पर टूट रहा है, ये बॉन्ड टूट रहा है, यहाँ से एम जी बी आर ये रहा, और ये जो एल्किल ग्रुप है वो इस कार्बन के साथ जुड़ा। और उसके बाद आप देख सकते हैं ये रहा नया कार्बन कार्बन बॉन्ड जो कि बना है इन दोनों के बीच में। और वर्कअप के बाद आप देख सकते हैं ओ के साथ एच, और जो जिस कार्बन के साथ इपॉक्साइड रिंग बना हुआ था उस कार्बन पे जो एल्किल ग्रुप जुड़ता है वो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का एल्किल ग्रुप होता है। और इस तरह से हम इच्छित अल्कोहल, डिज़ायर्ड अल्कोहल प्रोडक्ट के रूप में पा सकते हैं एक नोन इपॉक्साइड रिंग को लेकर और ऐसा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लेकर जिसमें एल्काइल ग्रुप हमारी पसंद का हो या हमारी ज़रूरत का हो, तो इससे हम डिज़ायर्ड अल्कोहल एज प्रोडक्ट पा सकते हैं at the end of the reaction. इन बातों को ध्यान में रखते हुए आइए करते हैं हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ये हमें रिएक्शन दिया हुआ है, ये इपॉक्साइड दिया हुआ है, ये है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। सबसे अच्छी बात ये है कि ये सिमेट्रिक इपॉक्साइड है, दोनों हिस्से इसके सेम हैं और हमें मालूम है कि जो कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड है वो टूटेगा।
एम जी बी आर यहाँ लगेगा ऑक्सीजन के साथ और उसके बाद वर्कअप करने के बाद ये जो ओ है वो ओ एच के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा और इस सी एच टू के साथ ये जो एल्किल ग्रुप या एरिल ग्रुप लगा हुआ है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का, वो इसके साथ जुड़ जाएगा। तो आ, हमें इस पूरे रिएक्शन को करने की ज़रूरत नहीं है, ये आपके हेल्प के लिए या चीज़ को बेहतर रूप से समझने के लिए है। बिना इसको किए हुए ही बड़े आसानी से हम इस नतीजे तक पहुँच सकते हैं। आप देख सकते हैं कि ये C H two C H two, ये इपॉक्साइड जो रिंग है उसका ये C H two C H two है। एक साइड में एक कार्बन के साथ ओ एच जुड़ा है और दूसरे कार्बन के साथ जो ये कार्बन इन दोनों के बीच में ऑक्सीजन था, तो दूसरे कार्बन के साथ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का जो एल्किल या एराइल ग्रुप है वो आके जुड़ता है। तो हमें ये ही अल्कोहल मिलेगा, ये अल्कोहल नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पर एक सी एच टू गायब है। ये बेंजाल्डिहाइड भी नहीं मिलेगा क्योंकि इसमें बाकी ये दोनों ही यहाँ दिख नहीं रहे हैं, क्योंकि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन के दौरान इस वाले जो चेन में यहाँ इस स्ट्रक्चर में कोई और चेंज या परिवर्तन नहीं आता। इसी तरह से इसमें भी जो है एक सी एच टू कम है और ये एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड है तो दिस इज़ रॉन्ग, ये एल्डिहाइड है दिस इज़ रॉन्ग, ये अल्कोहल है हो सकता है लेकिन एक सी एच टू कम है, so this is wrong and this is the right answer. तो इस तरह से हम इस नतीजे तक पहुँचे हैं। इससे पहले कि हम नेक्स्ट क्वेश्चन को करें, आइए याद कर लेते हैं एक इंफॉर्मेशन बेंजाइन इंटरमीडिएट के बारे में। आप देख सकते हैं यहाँ ऑर्थोब्रोमोफ्लोरोबेंजीन है जिसका लिथियम एमलगम के साथ रिएक्शन करवाया गया, जिससे कि ये पहले तो ब्रोमो लिथियम से रिप्लेस हो जाता है और उसके बाद लिथियम और फ्लोरो ग्रुप यहाँ एलिमिनेट होने के बाद बेंजाइन इंटरमीडिएट बनता है। बेंजाइन इंटरमीडिएट का इस तरह से फ्यूरैन के साथ डीएल्स एल्डर रिएक्शन होता है, जिससे कि ये नेफ्थलीन का जो इंटरमीडिएट डेरिवेटिव है वो हमें प्राप्त हुआ और उसका एच सी एल से रिएक्शन करने पर हमको मिला अल्फा नेफ्थॉल या फिर वन नेफ्थॉल का ये प्रिपरेशन, जो कि बहुत फेमस प्रिपरेशन है। इसी के ऊपर बेस्ड जो है, इस इंफॉर्मेशन के ऊपर निर्धारित बेस करके हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करने वाले हैं।
Orthobromofluorobenzene reacts with lithium amalgam in the presence of furan to form 1,4-epoxy 1,4-dihydronaphthalene. तो उपरोक्त अभिक्रिया में मध्यवर्ती को पहचानिए। ये रिएक्शन हमको दिया हुआ है और ऑर्थोब्रोमोफ्लोरोबेंजीन यानी ये हमने लिखा, ये लिथियम एमलगम हमने लिखा और फ्यूरैन जो है वो यहाँ है। लेकिन पहले जो इस अभिक्रिया में जो मध्यवर्ती बनता है, फ्यूरैन से पहले मध्यवर्ती बना है बेंजाइन। हमें उसके आगे जाने की ज़रूरत नहीं है। जब हमने इतना देखा कि ऑर्थोब्रोमोफ्लोरोबेंजीन लिथियम एमलगम के लिथियम एमलगम के साथ, तो हमें एकदम से मालूम होना चाहिए कि जो मध्यवर्ती है दैट विल बी बेंजाइन। तो यहाँ जो कार्बोनियम आयन, कार्बन आयन और कार्बीन, ये तीनों आंसर गलत हैं। जो करेक्ट ऑप्शन है that is benzyne. So this was also a direct question. निम्नलिखित एस्टरों की ग्रिग्नार्ड अभिक्रिया अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया तथा तदुपरांत जल अपघटन के बाद एल्डिहाइड बनाता है। Which of the following esters on reaction with Grignard reagent and subsequent hydrolysis gives aldehyde? Which of the following? तो ये एस्टर्स हमें दिया हुआ है, एस्टर्स दिए हुए हैं और हमें पूछा है कि इन सभी एस्टर्स में से हमें एल्डिहाइड किससे मिलेगा। तो सबसे पहली बात जो आपको ध्यान में रखना है कि esters of formic acid react with Grignard reagent to give aldehyde. तो हमें ढूंढना है वह एस्टर जो फॉर्मिक एसिड का एस्टर हो। इन सभी में आप देख सकते हैं ये फॉर्मिक एसिड का एस्टर नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। This is the formic acid ester, तो यही इसका आंसर करेक्ट ऑप्शन है। आइए देख लेते हैं कुछ एग्जांपल्स हम फॉर्मेट्स के। ये देखिए ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है और फॉर्मिक एसिड का एस्टर इथाइल एस्टर है और आप देख सकते हैं कि ओ के साथ एन जी आई लगा हुआ है क्योंकि ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है और जो ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड का जो कार्बन होता है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, तो इसने इस पर न्यूक्लियोफिलिक अटैक किया। इस तरह का रिएक्शन अभी हमने इपॉक्साइड रिंग ओपनिंग में भी देखा था। और उसके बाद आप देख सकते हैं इलेक्ट्रॉन्स के मूवमेंट इस तरह से हुए और M G O E T I इसमें से साइड प्रोडक्ट बन के निकलता है और हमें मिलता है एल्डिहाइड। इसी प्रकार से इथाइल ऑर्थोफॉर्मेट का भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं और हमें अल्टीमेटली आप देखिए ये एसिटल्डिहाइड एसिटल मध्यवर्ती यौगिक के रूप में बना और एसिड के साथ रिएक्शन होने के बाद हमें एसिटल्डिहाइड प्राप्त हुआ। तो ये दोनों रिएक्शंस जो हैं वो इस आंसर के सपोर्ट में यहाँ पर आपको दिए हुए हैं। I hope this information and video was useful to you. Thank you for being with me.